कि दूस्टीव नमश्कर कि नमस्कार स्वागत है आपका व्यों में लास्ट वीडियो में हमने स्टार्ट किया था करियर करियर और 12 जिसमें मैंने आपको बताै था कि कॉमल skating के बच्चों के लिए क्या करियर हो सकता है 12 के बाद आज की वीडियो में हम यह देखेंगे कि अगर आप 12 साइंस PCM के स्टुडेंट्स हैं मतलब फिजिस केमेश्ट्री मैट्स वाले स्टुडेंट्स हैं तो आपके लिए क्या जॉब्स क्या उप्शन हैं तो सबसे पहले बैचलर ऑफ टेक्नोलजी जिसके अंदर आपके पास बहुत सारे स्ट्रीम से सिविल करना है आपको मेकानिकल में जाना है एविएशन में जाना है तो आपके पास बहुत सारे अलग-अलग चॉइसे से कि आप अपने इंट्रेस्ट के एकॉर्डिंग अपना स्पेशलेशन आप चूज कर सकते हैं बीटेक जो है फोर यर का कोर्स होता है अगर आप फोर यर का कोर्स नहीं करना चाहते आप अपना इतना टाइम नहीं जाना चाहते आप सिर्फ ग्राइशन करना चाहते हैं तो आप बीएसी में भी जा सकते हैं बीएसी में भी बीएसी फिजिक्स बी कर सकते हैं BCA जो है Bachelor of Computer application है इसमें जो है आपको benefit यह होगा कि आप अपना जो science का background है उससे हटकर आप computer application में आ जाएंगे तो आप IT में career जो है अगी तो के आप बना सकते हैं अगर आप BCA नहीं करना चाहते हैं आपको computer में नहीं जाना अगर आपका इंट्रेस आर्किटेक्ट बनने का है जैसे आपने देखा होगा कि डिजाइन बनते हैं तो वह सब करना है आपको तो आप भी आर्प कर सकते हैं Bachelor of Architecture यह भी four year का कोर्स होता है next is Diploma Engineering जिसको हम Polytechnic भी कहते हैं यूजली लोग जो है 10 के बाद करते हैं बट आज के टाइम में काफी बच्चे जो है 12 के बाद भी करते हैं तो आप 12 के बाद भी Polytechnic का कोर्स कर सकते हैं जो कि 3 यह का होता है इंडिया में बहुत सारे इस्टूशन से जहां पर आप यह कर सकते हैं और colleges जो हैं आपको प्लिटेखनी के बेस पर भी प्लेस्मेंट प्रवाइड करती हैं और इसके बाद आप चाहें तो बीटिक भी कर सकते हैं आगे के पढ़ाई के लिए या फिर आप इसी के बेस पर अपना जोब कर सकते हैं नेक्स्ट इस आइटी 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 आइए बी जो है पॉर्टेक्निक जैसा ही है जिसको आप 10 के बाद या फिर 12 के बाद कर सकते हैं इसमें भी आप अलग अलग एरियास होते हैं फिल्टर बनना है आपको वेल्डिंग का काम करना है डेटर एंट्री तो इस तरह के जो है और यह होता है एये अगर आपका पर इस बहुतो तो है तो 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 है आपको चाम में entry करना है तो आप Diploma in Education या फिर Diploma in Elementary Education का Course कर सकते है यह 2 years का होता है जिससे कि आप School में जो है Primary Teacher बन सकते हैं और बाद में जो है आप आगे चलकर V8 भी कर सकते हैं फिर जो है option हा हमारे पास IELTS का है IELTS International English Language Testing System अगर आप School के बाद abroad जाना चाहते हैं आप other countries में पढ़ाई करना चाहते हैं आगे के लिए तो फिर आप IELTS का exam दे सकते हैं यह कुछ options थे education के उपर अब हम देखते हैं कि jobs में आपके पास क्या-क्या options हो सकते हैं तो first is Indian Navy और Air Force तो अगर आप PCM के student है तो आपके पास एक बहुत अच्छा opportunity है क्योंकि commerce के बच्चों के पास सिर्फ आर्मी का option होता है तो आपके पास अच्छा option है कि आप Navy या Air Force के लिए apply कर सकते हैं आपको ND का exam clear करना पड़ेगा और इसके बाद जो है आप इसमे नेवी और Air Force का job कर सकते हैं next is merchant navy अगर आप Indian force में काम नहीं करना चाते हैं आप चाते हैं कि जो cargo shipping वाले काम होते हैं इंडिया के बाहर जो foreign countries में होती हैं वहां पर जाना चाते हैं तो आप merchant navy का course कर सकते हैं merchant navy में जो है आपको fighting नहीं करनी पड़ती तो एक तरह से आप सेफ रहते हैं यहां पर और इसके लिए भी इंडिया के अंदर बहुत सारे इंटरनेशनल इंस्ट्यूट्स से जो merchant navy का course कराते हैं आप उसको जॉइन करके अपना merchant navy का course कर सकते हैं next is customer service executive अगर आप कुछ time के जॉब करना चाहते हैं 12 के बाद ताकि आप site में बीटे की या फिर बीएसी आपको भी डिगरी करते रहें और साथ में आप जॉब करना चाहते हैं तो आपके लिए एक अच्छा option है customer service का जो की BPO companies में आपको जॉब मिल जाएगी easily और यहां पे जो है काफी बची ऐसे होते हैं जो पड़ाही के साथ साथ Job करना चाहते हैं परसे का माना चाहते हैं तो बो इस तरह के Job में जाते भी हैं नेश्ट इस counselor अगर आप counseling में जाना चाहते हैं आप education area में जाना चाहते हैं तो आप counseling का job भी कर सकते हैं इसमें जो है आपको institutions याफे colleges में आपको job मिल जाएगी counseling के post पे जो कि 12th based students को hire करते हैं इसमें अगर आप experience लेंगे तो तो फिर आपकी salary भी इसमें अच्छी increase होती जाएगी नेश्ट रेक्रूटर का काम रेक्रूटर का काम जो है company के अंदर employee को hire करना होता है तो अगर आपका combination अच्छा है तो आप 12th based पे रेक्रूटर का job कर सकते हैं और आप अगर companies में काम नहीं करते हैं तो आप जो होती है या फिर होती है वहां पर आप काम कर सकते हैं और आगे चलके आप HR का profile में job कर सकते हैं नेश्ट इस reception तो receptionist का काम जो होता है जैसे किसी भी होटल में जाते हैं आप वहां पर reception होता है आप चाहें तो वहां पर भी job कर सकते हैं इसमें mostly जो है आपका day shift होता है सबसे बेश्ट यहीं है क्योंकि दिन के टाइम में ही जातर लोग आते हैं तो आपका काम जो है reception को संभलना होगा reception का जो area है उसको manage करना होगा उसकी सारी responsibility जो front desk का होता है वो सारा कुछ आपका होगा next is tutor तो आपके पास कोई subject का knowledge अच्छा है for example आपके chemistry में आप बहुत strong है आपका knowledge बहुत अच्छा है तो आप online tutor बन सकते हैं या फिर आप home tuition भी दे सकते हैं तो यह आपके पास choice है आजकल online platform बहुत सारे है यूडेमी जैसे या फिर यूएन अक्याडमी जैसे जहां पर आप online tutor के लिए registration कर सकते हैं और आप अच्छे करसे पैसे कमा सकते हैं तो यह कुछ options है यह limited options मैंने यहां पर बताया है आपको career opportunities बहुत ही हैं आप लोग के लिए बट लोग को ideas नहीं होते हैं कि क्या करना है त पास किस तरह के varieties of options है जो आप select कर सकते हैं अपने career को आगे बढ़ाने के लिए तो आज की इस वीडियो में इतना ही next जो वीडियो होगा हमारा उसमें हम यह देखेंगे कि जो PCB के students है physics chemistry bio के students है उनके लिए क्या career options है और मैं चाहूंगा कि आप यह वीडियो जो है अपने द करें ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो आपको इसकी information notification के थुरू मिल जाए और आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया